नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट चैनल पर। और भाई आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं आपके लिए ECS T ten Dresden league का उनतीसवां और तीसवां मैच जो कि खेला जाएगा Berlin CC versus USG Chemnitz के बीच में। तो भाई इस वीडियो में मैं आपको इस मैच की सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। साथ ही भाई मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन सा प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग में इंपॉर्टेंट रहेगा, जो ये पिचासी लाख रुपए की ग्रैंड लीग लगी है, इसमें आपके लिए कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेगा और कौन सा प्लेयर आपको काफ़ी अच्छी विनिंग करवा सकता है। साथ ही भाई जो हेड टू हेड के दो तीन चार मेंबर के कॉन्टेस्ट हैं, वो भी भाई मैं आपको बता दूंगा कि कौन सा प्लेयर आपको विन करवाएगा। तो वीडियो को बिल्कुल कंप्लीट एंड तक देखना। यहाँ पर एक डेमो टीम भी मैंने बनाई है आप लोगों के लिए, जो कि वीडियो के लास्ट में मैं आपको दिखा दूंगा। और उससे पहले भाई बात करते हैं स्टेट्स की। तो स्टेट्स पर आने से पहले भाई मैं आपको बता दूं, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और भाई बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। आप टेलीग्राम पर ज़रूर जुड़ जाना दोस्तों, क्योंकि टेलीग्राम पर मैं ना आपको हमारी फाइनल टीम प्रोवाइड करवाता हूं, जहां पर हम लगातार विनिंग करते हैं। ये मेरे कल के टी टेंस के रिजल्ट देख लो, मतलब मेरे नहीं मेरी टीम के रिजल्ट है भाई ये जो मैंने टीम प्रोवाइड करवाई थी। ये तो रिजल्ट तो हमारे फैमिली मेम्बर्स के, जो हमारे टेलीग्राम पर नौ सौ चौरासी लोग जुड़े हुए हैं आप लोगों की तरह हैं, और भाई सभी काफ़ी मतलब अच्छी विनिंग यहाँ से कर रहे हैं। तो अगर आप भी लगातार विनिंग करना चाहते हो तो भाई जल्दी से जाओ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए अब बात करते हैं भाई स्टैट्स की। तो स्टैट्स की बात करें तो भाई E C S T ten Dresden league का उनतीसवां और तीसवां मैच है ये, जो कि खेला जाएगा Berlin CC versus USG Chemnitz के बीच में। बात करें ऐसे डेट एंड टाइमिंग की तो 24 अगस्त को ये मैच खेला जाएगा, यानी कि आज ये मैच खेले जाएंगे। पहला मैच दोपहर को साढ़े बारह बजे, दूसरा मैच दोपहर को ढाई बजे होने वाला है। और बात करें अगर वेदर की तो वेदर भाई क्लाउडी रहेगा और बारिश के चांसेस रहेंगे। तो बारिश के भाई अगर देखो मैच जब स्टार्ट होगा उस टाइम अगर बारिश ज़्यादा ही आती रही तो भाई मैं मैच कवर नहीं करूँगा, क्योंकि है ना बारिश आती है ना तो फिर मैच थोड़ा रिस्की हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर ओवर कट होने शुरू हो जाते हैं और फिर ओवर कट होते हैं तो समझ में नहीं आता कि कैसे क्या होगा, कौन सा बॉलर पूरे ओवर डालेगा, कौन सा बॉलर नहीं डालेगा। तो ऐसे में थोड़ी थोड़ा सा रिस्की मैच हो जाता है। तो देखते हैं अगर बारिश नहीं हुई ना तो भाई मैं ये मैच पूरा कवर करूँगा। और भाई जैसे कि मैंने कल विनिंग करवाई, आज भी आपकी विनिंग करवा दूंगा। भाई ये लीग में हम डेली विनिंग कर रहे हैं। जो ई सी एस की जितनी भी टी टेन की लीग आ रही है यहाँ पर भाई हमारी परफॉर्मेंस हद से ज़्यादा अच्छी रही है। किसी भी फैंटेसी एक्सपर्ट की अगर इतनी अच्छी वो रही हो ना तो यार आप मेरे को बता देना कहीं पे भी कमेंट में, बट मैं गारंटी लेता हूँ। आप देखो टेलीग्राम पर आकर, टेलीग्राम पर भाई मैं आपको एक से बढ़कर एक विनिंग टिप्स एंड ट्रिक्स भी शेयर करता रहता हूँ। साथ ही जो फाइनल मूवमेंट अपडेट होती है वो भी भाई मैं आपको बताता रहता हूँ। तो इसीलिए बोल रहा हूँ टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लेना। अब बात करें वेन्यू की तो भाई रग्बी क्रिकेट ग्राउंड ड्रेसडन का ये वेन्यू होने वाला है।
रग्बी क्रिकेट ग्राउंड ड्रेसडन का ये वेन्यू होने वाला है। और भाई जैसे कि मैंने आपको बताया टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। बात करें पिच रिपोर्ट की तो भाई आर्टिफिशियल मैट फॉर्मेट पिच है जो बैटिंग बॉलिंग दोनों को इक्वली हेल्प कर रही है। बात करें एवरेज स्कोर की तो 80 से 100 रन के बीच का एवरेज स्कोर रहने वाला है। टीम्स की परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर भाई बर्लिन सीसी चार मैच खेल चुकी है, जिसमें से भाई तीन मैच उसने विन किया और एक मैच बारिश की वजह से वो बिना बॉल फेंके ही एंड हो गया था। बात करें यहाँ से अगर यूएसजी चेमिनेट की तो इसने भाई अपने दो मैच खेले हैं, जिसमें टूर्नामेंट की शुरुआत इसने हार के की थी और दूसरा मैच इसने विन कर लिया। बात करें विनिंग प्रिडिक्शन की तो भाई टीम जो बैटिंग पहले बैटिंग करेगी टॉस जीत कर या फिर टॉस हार कर, उसके जीतने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहेंगे। बाकी बारिश अगर बारिश वगैरह होती है तो यहाँ पर सिनेरियो थोड़ा बहुत चेंज भी हो सकता है। बात करें बर्लिन सीसी की लास्ट मैच की प्लेइंग इलेवन प्लस रिकॉर्ड्स की तो आप देख सकते हो भाई मैंने यहाँ पर इनके सिर्फ लास्ट मैच की मतलब रिकॉर्ड्स निकाले, क्योंकि इनका जो उससे पहले वाला मैच था ना उसमें भाई इनकी मतलब बारिश आने की वजह से वो पूरा बिना बॉल फेंके एंड हो गया था। और जो उससे पहले वाले मैच थे उसमें भाई प्लेयर्स काफ़ी ज़्यादा चेंज थे, तो इसीलिए मैंने वो मैच नहीं कवर किया, वरना आप काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज हो जाते। तो ऐसे बात करें रोहित ग्रोवर की तो रोहित ग्रोवर ने भाई चौंसठ रन बनाए, निक क्रैगर ने भाई यहाँ पर चौदह रन प्लस एक विकेट। और बात करें साहिल लाल की तो साहिल लाल ने चार रन बनाए। इसके अलावा बात करें रेवबन डेविस की तो इसने दस रन बनाए। अवैस जाफर जो टीम के कैप्टन है भाई इसने एक विकेट निकाला। बात करें मनीष तिवारी, मनीष तिवारी ने बारह रन बनाए भाई। बात करें यहाँ से करण सिंह ने तो करण सिंह ने दो रन बनाए प्लस एक विकेट निकाला। बात करें ए अनाथन की अनाथारन की तो इसको भाई विकेट नहीं मिला। इमरान बुखारी भी विकेटलेस रहे थे और नागा प्रताप मेहंदी भी विकेटलेस रहे थे। और यहाँ से बात करें जी काडूसर जी काडुस्कर की तो इनकी भाई बैटिंग बॉलिंग नहीं आई, तो ये भाई इनका कुछ रहा था क्योंकि इन्होंने बॉलिंग सिर्फ पाँच ओवर की करवाई थी, क्योंकि बाद में बारिश आ गई थी तो डीएल मेथड से रिजल्ट निकला था, तो ये मैच तो विन कर गए लेकिन बॉलिंग इन्होंने सिर्फ और सिर्फ पाँच ओवर करवाए थे। तो बात करें यहाँ पर यूएसजी चेमिनेट की लास्ट दो मैचेस की प्लेइंग इलेवन प्लस प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स की, तो आप देख सकते हो यहाँ पर समद सतनकजाई आप देख सकते हो दोनों मैचेस में काफ़ी गजब की परफॉर्मेंस रही है। और आप इन्हें ग्रैंड लीग में एक या दो तीन टीम में या आप इन्हें ड्रॉप भी करके चल सकते हो, क्योंकि भाई लगातार परफॉर्मेंस देना मतलब इतना ईजी नहीं होता। अब दो मैच में परफॉर्मेंस आ चुकी थी, ये गारंटी नहीं है कि अगले मैच में भी इसकी परफॉर्मेंस आने ही आने वाली है। तो थोड़ा सा आप इसे चाहो तो एक मैच में ड्रॉप करके चल सकते हो। इसके अलावा बात करें गोपीनाथ मनोहरन की तो आप देख सकते हो छब्बीस रन बनाए पहले मैच में, दूसरे मैच में तीन रन बनाए। बात करें जीएन खान की तो पहले मैच में आठ रन, दूसरे मैच में चौदह रन। जीएन खान भाई बॉलिंग पहले तो करवा रहे थे, अब मतलब पिछले सीजन बॉलिंग करवा रहे थे और बाकी लीग्स में भी बॉलिंग करवाता है। बाकी यहाँ पर अभी तक इसने बॉलिंग नहीं करवाई है, तो ये थोड़ा सा रिस्की पिक हो जाएगा। सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग में आप इसे पिक करना, स्मॉल लीग में बिल्कुल पिक मत करना। बात करें वरुण सोरागनवी की तो वरुण सोरागनवी ने भाई पहले मैच में बॉलिंग नहीं करवाई जिसमें बीस रन बनाए, दूसरे मैच में भाई बाईस रन बनाए प्लस दो विकेट लेके गए, सिर्फ दो ही बॉल की बॉलिंग हुई थी इनकी और भाई तभी इनको दो विकेट मिल गए थे। बात करें अब्दुल अंदर की तो अब्दुल अंदर ने पहले मैच में नौ रन बनाए, दूसरे मैच में भाई एक रन बनाया। दोनों मैच में विकेटलेस रहे। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ज़रूर से ज़रूर ट्राई कर लेना एक या दो टीम में। बाकी मैं आपको बता दूंगा टेलीग्राम पर अगर ये खेलते हैं या फिर किस ऑर्डर पर, किस नंबर पर बैटिंग करने आएंगे, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बात करें राजेश नागराजा टीम के कैप्टन की, तो भाई दोनों टीम्स के कैप्टन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर बात करें वहाँ से अब्दुल जाफ़र की, तो वो भी आवेश जाफ़र की, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये भी भाई सेम भाई यहाँ पर बात करें राजेश नागराजा, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहले मैच में भी एक विकेट निकाला, दूसरे मैच में भी एक विकेट निकाला। भाई सबसे बड़ी बात, कैप्टन अपने आप को बैटिंग ऑर्डर में ऊपर प्रमोट भी कर सकता है और बॉलिंग में पूरे दो ओवर डाल रहा है, तो ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी अच्छी चॉइस हो जाता है। और स्मॉल लीग में भी आप इसे एज ए प्लेयर ज़रूर लेना, कैप्टन वाइस कैप्टन चाहे मत बनाना। बात करें भाई यहाँ पर सईदुल्ला अमरखिल की, तो भाई इसने दोनों मैच में विकेटलेस रहे हैं। और बात करें यहाँ से आदित्य नारायणन की, तो इन्होंने पहले मैच में दो विकेट निकाले, दूसरे मैच में एक विकेट, यानी कि दो मैचों में तीन विकेट निकाल चुके हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए हो सकते हैं। तो अगर आप चाहो तो आप इन्हें अपनी टीम में, स्मॉल लीग की टीम में भी कैप्टन, कैप्टन तो नहीं भाई, वो इस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। बाकी मेरे हिसाब से best cap best captain vice captain की चॉइस के लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, क्योंकि अभी मैं आपको जब टीम बताऊंगा तो वहाँ पर मैं आपको बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन भी बता दूंगा। बात करें यहाँ पर संदीप गोवडा की, तो संदीप गोवडा ने यहाँ पर पहले मैच में बैटिंग बॉलिंग कुछ नहीं की, दूसरे मैच में बैटिंग आई थी, सिर्फ पाँच रन बना पाए। बात करें साहित रेड्डी कुसुकुंतला की, तो आप देख सकते हो पहले मैच में विकेटलेस रहे थे, दूसरे मैच में यहाँ पर दो विकेट निकाल ले गए। तो ये भी भाई काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए होने वाला है। साथ ही भाई आप अगर आपको ग्रैंड लीग क्रैक करनी है ना, तो उसमें आपको ऑलराउंडर्स और बॉलर्स को ज़रूर फोकस करना पड़ेगा। बैट्समैन को आप चाहे तो चाहो तो मतलब इतना फोकस ना करो, लेकिन भाई ऑलराउंडर्स को और बॉलर्स को, इनको तो आपको हंड्रेड प्लस मतलब हंड्रेड परसेंट परफॉर्मेंस इनकी चाहिए होगी और इन्हीं को आपको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना पड़ेगा। बात करें मोहम्मद इबादुल्ला की, तो मोहम्मद इबादुल्ला ने भाई पहले मैच में विकेटलेस रहे थे, दूसरे मैच में पाँच रन बनाए प्लस एक विकेट भी निकाला है। तो भाई ये थी दोनों टीम्स की प्लेइंग इलेवन प्लस प्लेयर्स के रिकॉर्ड। साथ ही भाई बैटिंग ऑर्डर भी यहाँ से आपको ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट कन्फर्म हो गया होगा। अगर फिर भी कुछ भी चेंजमेंट होता है बैटिंग ऑर्डर या बॉलिंग ऑर्डर कहीं पे भी कुछ भी चेंजमेंट होता है तो वो आपको मैं टेलीग्राम पर अपडेट दे दूंगा। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप ज्वाइन कर लेना। अब बात करते भाई जो मैंने आपके लिए टीम बना रखी है दो तीन चार मेंबर के लिए, तो उसकी हम बात करते हैं। यहाँ पर भाई विकेट कीपिंग सेक्शन में हमारे पास जी मनोहरन होने वाले हैं और आप यहाँ से चाहो तो आर डेविस को भी, रूबिन डेविस को भी ट्राई कर सकते हो, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। ग्रैंड लीग में आप एक दो टीम में ज़रूर ट्राई करना, ठीक है। बात करें यहाँ पर अगर बैटिंग सेक्शन की, तो यहाँ से ए सतंगजाई और भाई वी गोरानवी, वी सोरागनवी, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। राहुल ग्रोवर ने लास्ट मैच में चौंसठ रन, चौंसठ रन बनाए, तो ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक हो जाते हैं और इनको काफ़ी लोग कैप्टन वाइस कैप्टन बना के आएंगे। तो अगर आप सेफ जाना चाहते हो तो आप इन्हें कैप्टन ट्राई कर सकते हो। बाकी अगर थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हो तो आप इन्हें वॉइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर भाई बात करें राजेश नागराजा तो जैसा कि मैंने आपको बताया ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, अपनी टीम का कैप्टन है तो अपने आप को ऊपर प्रमोट भी कर सकता है तो इसको आप अपनी टीम में ज़रूर ट्राई करना। लोगों का क्या भाई, इसको इसका सिलेक्शन परसेंटेज है ना, काफ़ी ज़्यादा डाउन आ रहा है तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ इस मैच में इसको आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना, ठीक है। और यहाँ से भाई अगर इनमें से अगर आप रिस्क लेना चाहो तो वी सोरागनवी की जगह पर आप के सिंह को भी ट्राई कर सकते हो। इन दोनों में से आप जिसको चाहो उसको ट्राई कर सकते हो। बात करें बॉलिंग सेक्शन की तो भाई ऑलराउंडर सेक्शन की तो ऐसे भाई इमरान बुखारी हमारी टीम में रहेंगे और एस कुन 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 कुसुकुंतला ये भी हमारी टीम में रहेंगे। और बात करें अब्दुल अंदर की तो इसको भाई मैंने अपनी टीम में अपने रिस्क पे रखा है। ये भी मेरे को काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर लग रहा है। हालांकि दोनों मैच में परफॉर्मेंस नहीं आई है, लेकिन फिर भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है। आप चाहो तो आप इसे ट्राई कर सकते हो या फिर सेफ जाना चाहो तो ऐसे जी एन खान को ट्राई कर लेना, क्योंकि भाई नंबर तीन पर बैटिंग करने आएगा तो अगर परफॉर्मेंस देगा तो आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देकर जा सकता है। इसके अलावा भाई एन मान एन महानंदी भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए होने वाला है, अगर आप चाहो तो इसे भी ट्राई कर सकते हो। बाकी मैं भाई अभी अब्दुल अंदर के साथ जा रहा हूँ। बाकी फाइनल अपडेट मैं टेलीग्राम पर दे दूंगा। और भाई यहाँ से बात करें बॉलिंग सेक्शन की तो भाई ए नारायणन हमारी टीम में रहेंगे। आवेश जाफर जैसा कि मैंने आपको बताया ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, तो इसको मैं अपनी टीम में रख रहा हूँ। और भाई यहाँ से एन क्रेगर को अपनी टीम में रख रहा हूँ। अब आप चाहो तो ए नारायणन की जगह पर थोड़ा सा रिस्क लेके यहाँ से आप ऐसा मरखील के साथ जा सकते हो। हालांकि दोनों मैचेज में विकेटलेस रहे थे, लेकिन भाई काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अगर विकेट चटकाएगा ना तो गुच्छों में विकेट चटकाएगा और जिसकी टीम में होगा ना वो आपको एक तरफा हारा जाएगा। तो इसीलिए बोल रहा हूँ अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेने वाले प्लेयर हो ना तो आप इसको ज़रूर से ज़रूर ट्राई कर लेना, ठीक है भाई। तो बात करें अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन की तो कैप्टन हमारे ए सतंगजाई ए सत सतनिकजाई होने वाले हैं और वो इस कैप्टन भाई राहुल ग्रोवर होने वाले हैं। अब वो भाई ए सतंगजाई को हमने कैप्टन क्यों बनाया, क्योंकि भाई ये बॉलिंग भी करवाएगा और बैटिंग में तो परफॉर्मेंस देगा ही देगा, तो इसीलिए भाई मैंने इसको बनाया। बाकी अगर आप डिफरेंशियल पिक के साथ जाना चाहो तो भाई यहाँ से इमरान बुखारी काफ़ी अच्छे ऑप्शन है। बाकी इमरान बुखारी के अलावा एन क्रेगर काफ़ी अच्छे ऑप्शन है, ओपनिंग में आएगा और दो ओवर पूरे डालेगा, ठीक है। तो ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है आपके लिए, तो इन दोनों को आप ट्राई कर सकते हो। एन क्रेगर काफ़ी ज़्यादा सेफ ऑप्शन, तो इसको आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई कर लेना। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अब आप फाइनल टीम एक बार देख लो अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो। फाइनल टीम हमारी कुछ इस प्रकार की होने वाली है। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.